Hi everyone, welcome to my channel. आज मैं आपको बताने वाली हूँ कैसे आप homemade orange peel powder बना सकते हैं। बहुत ही आसान सा प्रोसेस है, इसे बनाने के लिए आपको बहुत टाइम भी नहीं लगता है और इसे आप बिना पैसे खर्च किए ही घर पे ही बना सकते हैं। इससे आप कोई भी फेस पैक पे यूज़ कीजिए, आपका स्किन ब्राइट हो जाता है। विंटर के सीज़न में आप इसे बनाकर आप सालों भर तक इसे आप कंटेनर में रख सकते हैं। पहले आप ऑरेंज ले लीजिए, उसे अच्छे तरह से धो लीजिए। इसे धोने के बाद इसका जो पिल है उसे आप अच्छी तरह से निकाल लीजिए। ऑरेंज का जो पिल होता है उसमें बहुत मात्रा पे विटामिन सी पाया जाता है, जो आपके स्किन को ब्राइट करता है और आपके स्किन में अगर कोई pigmentation भी है उसे भी रिड्यूस करने में हेल्प करता है। इसके अलावा भी इस पर anti microbial, anti bacterial properties है जो आपके acne को भी रिड्यूस करता है। इसे आप कोई भी फेस पैक पे वन टीस्पून यूज़ कीजिए, आप अपने स्किन पे इफेक्ट देख पाएंगे। ऑरेंज पील के छोटे-छोटे टुकड़े करके उसे आप धूप पे ड्राई होने के लिए रख दीजिए। अच्छे तरह से पीस होने से ये ड्राई जल्दी से हो जाता है। ड्राई होने के बाद देख लीजिए कुछ इस तरह से हो जाता है, इस बीच से टूट जाता है। अगर सारे ही पिल आपके ऐसे ही टूट जाते हैं तो इससे आप पाउडर बना सकते हैं। अगर आपको लगता है कि वो ठीक से ड्राई नहीं हुआ है तो इसे आप और भी एक दो दिन तक धूप पे रख दीजिए। उसके बाद जो ये ड्राई पिल्स है उसे आप एक ग्राइंडर में दे के अच्छे तरह से ग्राइंड करके एक पाउडर बना लीजिए। ये पाउडर को आप मुल्तानी मिट्टी के साथ भी यूज़ कर सकते हैं, इससे टैन रिमूव होता है। अगर आप इसे सैंडलवुड पाउडर के साथ मिक्स करते हैं तो आपके blemishes, रिंकल्स के प्रॉब्लम दूर होते हैं। और इसे अगर आप मिल्क की तरह यूज़ करके अपने फुल बॉडी पे स्क्रब, फेस पे भी लगा सकते हैं। तो इसके बहुत सारे यूजेस हैं, आप कोई भी प्रोसेस यूज़ कर सकते हैं। इससे आपको ज़रूर बेनिफिट्स मिलेगा और इसे आप इस विंटर में ज़रूर अप्लाई कीजिए। अगर ऐसे ही वीडियोस आप मेरे चैनल पे देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा।